Hello दोस्तों दोस्तों संदीप भैया का फर्स्ट एपिसोड देखा मैंने यूट्यूब पे अभी अभी and let me tell you दोस्तों मैं बहुत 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 ज़्यादा एक्साइटेड था इस शो को देखने के लिए, क्योंकि संदीप भैया एस्पिरेंट्स का मेरा मोस्ट फेवरेट कैरेक्टर है। जब वो सीरीज आई थी एस के सर की क्लास, तो मैं सोच रहा था कि वहाँ पर हमें संदीप भैया भी देखने को मिले, तो वो थोड़ी अनफॉर्चुनेट हो गई चीज़ें कि मुझे वो देखने को नहीं मिली। एंड मैंने फर्स्ट एपिसोड देखा एंड भाई साहब जस्ट अमेजिंग यार। पहले तो बेहतरीन एक्टिंग है, outstanding acting and and writing जो है वो कमाल की है, स्टोरी टेलिंग कमाल की है, बेहतरीन तरीके से इसको लिखा और डायरेक्ट किया गया है, प्रेजेंट किया गया है, जैसा कि हमेशा टीवीएफ करता है। टीवीएफ के शोज़ की यही एक ऑसम चीज़ होती है कि ये एक आपके दिमाग पे टच करते हैं, सीधे सीधे जाके आपको इमोशनली टच करेंगे कि आप देखना शुरू करोगे तो आप फिर छोड़ नहीं पाओगे। शो शुरू हुआ एंड मैं पहले से ही ऑलरेडी इस कैरेक्टर को जानता था, तो मुझे यहाँ पर कुछ भी उसकी ज़रूरत नहीं थी कि कैरेक्टर को डेवलप किया जाए। ये हम सब के साथ ऐसे ही है, हम सब जानते हैं संदीप भैया को बहुत अच्छे से, बैक स्टोरी को छोड़कर, तो हम उसमें ईजिली जैसे ही शो शुरू हुआ एंड हम उसमें इन्वेस्ट हो गए एंड शो प्रेजेंट में और पास्ट में एक साथ चलता है एंड संदीप भैया के आगे पीछे घूमता है। जब 2014 में वो रह गए थे, उनका आई I S उनका रह गया था, उनका यूपीएससी रह गया था, उसके बाद वो इलाहाबाद पहुंच गए एंड वो डिप्रेशन में है, चीज़ें कुछ ख़राब होती हैं। और उसके बाद एक प्रेजेंट ये है कि वो अब आईपीएस ऑफिसर बन चुके हैं, आईपीएस है या शायद कुछ और है, तो वो जो बन चुके हैं। एंड उसके साथ ही साथ यहाँ पर वो डिप्रेशन में है एंड उसके साथ ही साथ एक लड़की है यहाँ पर जिसको संदीप भैया के अंदर एक मेंटोर देखने को मिलता है। संदीप भैया आज की डेट में आ, मतलब पास्ट में दिल्ली से वापस आने के बाद, इलाहाबाद वापस आने के बाद वो कॉपी चेकर थे, मूल्यांकन करते थे, कॉपियों को चेक करते थे। एंड वो जो लड़की है उसको संदीप भैया के अंदर एक मेंटोर देखने को मिलता है, दिखाई देता है। वो इस उम्मीद में रहते हैं कि वो उनकी मूल्यांकन करें, कॉपी चेक करें तो शायद उसको कुछ अच्छा सीखने को मिले, जानने को मिले, ये सब वो उम्मीद में है। एंड प्रेजेंट का जो चीज़ है, जो प्रेजेंट में जो शो चलता है, वहाँ पे जो वो हुआ, वो जो कहते हैं एस एच ओ साहब बट्टा फीच करो उसका, वो जो यार उनकी जो लैंग्वेज है, जो बोली है, जो एक्सेंट है, वो काफ़ी अच्छा है। एंड एक्टिंग यार बेहतरीन है, राइटिंग बेहतरीन है, स्टोरी टेलिंग बेहतरीन है, स्टोरी के नाम पर जो कुछ भी मुझे देखने को मिला वो मुझे काफ़ी अच्छा लगा। एंड ये शो काफ़ी ज़्यादा एक्साइटिंग मुझे लगा एंड इसने मुझे स्टार्ट से लेकर एंड तक हुक एंड बुक करके तो रखा ही, एक ऐसा सिंगल मोमेंट नहीं था, पल नहीं था जब मुझे लगा कि शो ठंडा पड़ रहा है या मैं डिस्कनेक्ट हो रहा हूँ या डिस्ट्रैक्ट हो रहा हूँ या मुझे पॉज करना चाहिए, कुछ भी नहीं था। लगभग आधा घंटा या पैंतीस मिनट की इसकी लेंथ होगी एंड मैंने बिंज वॉच किया, मतलब बिंज वॉच करने के अलावा कोई ऑप्शन था ही नहीं क्योंकि ये प्रीमियर होता था यूट्यूब पे। तो मैंने देखना शुरू किया एंड उसके बाद मैं देखता ही चला गया, देखता ही चला गया एंड मैं ये सोच रहा था कि इसका अगला एपिसोड कब आएगा। तब टीवीएफ ने एक कमेंट डाला वहाँ पे कि चार जुलाई को अगला एपिसोड आ रहा है, सीजन में टोटल पांच एपिसोड होंगे एंड फाइनल एपिसोड आएगा चौदह जुलाई को। तो ये है स्क्रीन प्ले भाई साहब बहुत तगड़ा है, ऑसम स्क्रीन प्ले है एंड पूरी तरह से बांध कर रखता है, पूरी तरह से ग्रिपिंग है एंड एक्साइटिंग है।
एंड उनकी एक्टिंग यार मतलब क्या ही कहना। एक चीज़ मुझे यहाँ पर अच्छी नहीं लगी कि 2014 में जब शो फ्लैशबैक में जाता है, पहली बार जब ये फ्लैशबैक में गया तो वहाँ पर 2014 प्रयागराज लिखा हुआ दिखाई पड़ता है, जबकि 2014 में इलाहाबाद था, प्रयागराज अभी बाद में हुआ है। तो ये चीज़ I guess वो थोड़ा मिस कर गए होंगे या जानबूझ के उन्होंने किया होगा, मुझे नहीं पता। सो ये है four star out of five Sandeep भैया के इस फर्स्ट एपिसोड के लिए ऑसम है, बेहतरीन है एंड उतना ही अच्छा मुझे लगा जितना अच्छा एस्पिरेंट्स था। या मैं कह सकता हूँ कि एस्पिरेंट्स से भी ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि ये शो इस बार सिर्फ एक कैरेक्टर के आगे पीछे घूमता है और वो कैरेक्टर वो है जो हमारा सबका मोस्ट फेवरेट कैरेक्टर था एस्पिरेंट्स का। तो ये है ऑसम था, बेहतरीन था, मुझे मज़ा आ गया इसको देखकर। एंड मैं चार जुलाई के लिए एक्साइटेड हूँ कि चार जुलाई जल्द से जल्द आए। बेहतरीन था मेरी तरफ से फुल स्टार, आप जाके देखो एंड देखना शुरू कर दो, पूरी फैमिली के साथ देख पाओगे। एंड टीवीएफ का जादू तो यहाँ पर आपको सही बेहतरीन है, जो भी था ऑसम था, आउटस्टैंडिंग था, कमाल का था, गजब का था। So four star out of five इस फर्स्ट एपिसोड के लिए मूल्यांकन के लिए आपने देखा है तो लिख के बताना आप लोगों के इस पर क्या ठीक है। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना चैनल को वीडियो करना। This is NiteshAnand signing off, thank you. And मैं दोबारा से कहूँगा ऑसम था, अमेजिंग था, आउटस्टैंडिंग था, स्पेशली सनी हिंदुजा के लिए बेहतरीन एक्टिंग दी है भाई उन्होंने। सो ये थैंक यू।